नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं Grand Jyotis Secret मकर सक्रांती के दिन पवित्र नदियों में असनान करने का बिसेश महत्व है अब चुकि आप नदी में असनान इसमें तो नहीं कर पाएंगे लेकिन सुमूर्थ में घर में ही असनान कर लीजिएगा पर नहाने के पानी में आपको कुछ खास वस्तु डाल कर ही नहाने चाहिए वैसे एक बात और जान लें कि इस दिन दान करने का भी दान है तो कुछ ऐसी वस्तुएं हैं जिसका दान भूल कर भी नहीं करनी चाहिए मकर सक्रांती पर इस वार बन रहा है बहुत ही दुरलब सयोग क्योंकि सुरी दे मकर रासी में जैसे ही प्रवेश करेंगे तो सुरी की मकर सक्रांती सुरू होगी और 14 जन्वरी 2022 को मकर सक्रांती का पर्व मनाया जा रहा है तो इस बार 14 जन्वरी 2022 को बुद्ध भी मकर रासी में वक्री होंगे और फिर यहां पर मकर सक्रांती कुछ खास सुप सयोग के साथ आया है चले जानते हैं बिस्तार से पहले सुमूर्थ के बारे में तो 14 जन्वरी 2022 सुक्रवार सक्रांती का काल जो रहेगा वो दोपहर 2 बचकर 42 मिनट और पुन्यकाल दोपहर 2 बचकर 43 मिनट से साम 5 बचकर 45 मिनट तक पुन्यकाल अबधी कुल 3 घंटे 2 मिनट का है और महापुन्यकाल दोपहर 2 बचकर 43 मिनट से रात्री 4 बचकर 28 मिनट तक म महाँ पुन्यकाल अब दी एक घंटा पैतालिस मिनट का है तो 14 जनवरी 2022 को सक्रांती असनान सुबह 14 जनवरी को ही अभीजीत मूर्त सुबह 11 बचकर 46 मिनट से दोपहर 12 उनतिस तक रहेगा अमरित काल साम 44 से साम 6 उनतिस तक रहेगा और ब्रह्म मूर्त सुबह 5 बचकर 38 तक रहेगा बिजय मूर्त साम दोपहर 154 से दोपहर 27 तक और गोधिले विला मूर्त साम 5 18 से साम 5 42 तक रहेगा तो इस बार मकर सक्रांती 14 जनवरी सुक्रवार को ही मनाया जाएगा और सुरिदेव अपने पुत्र सनी देव से मिलने जाएंगे वर्स में कुल 12 सक्रांती होत हरें चोड़ी में तो 14 जनवरी को सुरी देव जब मकर रासी में दो पर пार 23 मिनट पर प्रवेस करेंगे और महा जो मकर सकरांती का पुर निकाल 3 गंटे 2 मिनट का है दो पहर 2.43 से सुरू होकर साम 5.45 तक रहेगा ऐसे में इस दिन गंगास्नान करने से सभी कस्टों का नास होता है और अगर आप दान करते हैं जब तब करते हैं तो माननेता है इस दिन दिया गया दान बिसेश फल देता है अगर किसी ग्रहस्त ब्रह्मन को भोजन या आप करवाते हैं तो यकिनन आपके जीवन के हर कस्ट समाफ्थ हो जाते हैं साथ ही कुछ न कुछ दान तो जरूर करें क्योंकि मतस्पुरान के अंठानवे अध्याय के सतर्वे भाग से लिया गया एक स्लोक है कि मैं सीव और विष्णू और सूरे एवं ब्रंभा के अंतर नहीं जानता वह संकर जो भी स्वात्मा है सदा कल्यान करने वाले हूं परानिक कथा के अनुसार सूरे देव अपने पुत्र सनी देव के घर एक महने के लिए उनसे मिलने आते हैं और ये दिन खास तोर से पिता पुत्र के लिए विसेस माना जाता है क्योंकि इस दिन पिता पुत्र का रिष्टा निकटता के रूप में देखा जाता है और जोतिस की माने तो सूरे और सनी का ताल मेल और संभव है लेकिन सूरे खुद अपने पुत्र के घर आते हैं इसके पीछे कथा भी है कि भगवान विश्णू ने मधू कैटब नाम के राक्षस का बद्ध किया था और उन्होंने मधू के कंदों पर मंदार परवत को रख दिया और उसे दबा दिया इस दिन भगवान विश्णू को मधू सुदर नाम दिया गया और साथ ही बुराई में जीत के साथ इस्तियुहार को मनाया जाने लगा हलाकि इस बरत के बारे में बहुत सारे कथाए है लेकिन सुरेदेब ता उत्तरयन काल में पदारपन कर रहे हैं और सुरेदेब ने मा यसोधा को उनकी मनोकामना पूरी होने का असिर बाद ही इसी दिन दिया था मकर सक्रान्ती के दिन भूलकर भी तांसिक भोजन नहीं करना चाहिए वजन पूरे साल मांसिक सांती आपकी भंग रहेगी गलती से भी मांस मदीरा का सेवन ना करें लहसन प्याज का भी सेवन अगर ना करें तो जादा अच्छा रहेगा और किसी भी तरह का नसा भी इस दिन नहीं करना चाहिए वैसे पवित्र नदी सरोवर में तो नहाईएगा ही और साथ ही इस दिन बस ये समझ लें कि ब्रहमचरे का पालन करना चाहिए इस दिन दान का सबसे ज़्यादा महत्व है क्योंकि कहा जाता है पूरे साल आप कुछ भी दान करें उतने फ़ल नहीं मिलते जितने इस दिन किया गया दान का मिलता है लेकिन भूल कर भी कच्चे चाबल का दान ना करें करना हो तो बनाया हुआ खिचड़ी का दान कर सकते हैं जिसमें काली उड़र डाला हुआ हो दूसी बात पलास्टिक के बरतनों का दान तो भूल कर भी ना करें चाहे जो हो जाए तामबा वैसे इस दिन दान तो बहुत साइच चीजें की जाती है लेकिन अगर आपका सूरे बेखतर है तो तामबा का दान मत कीज़ेगा वरना सूरे कमज़ोर हो जाएगा रही बात सनी देव से समंधित चीजों का दान करने का वो आप कर सकते हैं जो भी दान करें अपने हाथों से करें अपने उपर से तीन बार उतार कर किसी भी गरीब बैक्ती को दे सकते हैं कोई ना मिले तो पीपल के नीचे प्रेम से रखा है इस दिन तिल खाईएगा जरूर और दान भी कीजिएगा फिलाल भी दा लेंगे धने